नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूँ सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करेंगे एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। हम आज बात करेंगे धनतेरस के बारे में। दिवाली का महोत्सव शुरू होने वाला है और दिवाली के महोत्सव में शुरुआत होती है धनतेरस के दिन से। धनतेरस के दिन क्या रहेगा शुभ मुहूर्त, पूजा किस समय करनी है, खरीदारी किस समय करनी है और इसी के साथ-साथ कौन से अचूक वैदिक ज्योतिष के उपाय आपको करने हैं जिससे कि आप सभी की कई सारी परेशानियाँ जीवन से दूर हो जाएँगी और आप सभी के घरों में माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बरसेगा और आप सभी का जीवन काफी ज्यादा सुखमय होता हुआ नजर आएगा। सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में, अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि त्रयोदशी तिथि आखिर कब आरंभ होने वाली है और कौन सा दिन वो रहेगा। देखिए, त्रयोदशी तिथि यहां पर देखा जाए तो 10 नवंबर 2023, टेंथ ऑफ नवंबर 2023, भारत के समय के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं, बारह बजकर चालीस मिनट के बाद आपकी त्रयोदशी तिथि आरंभ हो जाएगी। दोपहर के बारह बजकर चालीस मिनट के बाद त्रयोदशी तिथि आरंभ हो जाएगी और इलेवेंथ ऑफ नवंबर 2023 तक ये रहेगी। दोपहर को 2 बजे तक ये तिथि रहेगी। इसका मतलब है कि अगर हम धनतेरस की बात करें और धनतेरस की पूजा की बात करें, क्योंकि हम शाम के समय में पूजा अर्चना करते हैं, तो वो पूजा रहेगी आपकी 10 तारीख को रात की पूजा और प्रदोष वेला की पूजा जिसे हम कहते हैं। और अगर कोई व्यक्ति धनतेरस की सुबह सुबह पूजा करना चाहता है तो फिर मैं आपको कहूंगा कि आप 11 तारीख को सुबह आप पूजा कर सकते हैं। दोनों ही समय आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे हैं। कौन कौन से समय रहेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं और खरीदारी के लिए कौन कौन सा शुभ मुहूर्त रहेगा ये भी मैं आपको बता देता हूं। वैसे तो देखिए, इस पूरे समय के दौरान में कभी भी आपको खरीदारी करनी है तो आप आराम से खरीदारी कर सकते हैं, इसमें कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी यहां पर नहीं दिखाई देती। आपको बस थोड़ा सा शुभ लाभ का चौड़िया फॉलो करना है और आप आराम से खरीदारी कर सकते हैं। खरीदारी में क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं वो भी जान लीजिएगा ताकि आप कोई गलती ना कर दें, क्योंकि धनतेरस पर खरीदारी करना बहुत शुभ माना जाता है और एक शुभ मुहूर्त में पूजा अर्चना करके की गई खरीदारी आपको काफी ज्यादा अच्छे परिणाम देती है। धनतेरस के दिन पूजा के लिए जो बहुत ही ज्यादा शुभ मुहूर्त है वो आपको मिलेगा शाम के समय में पांच बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर के सात बजकर चालीस मिनट तक का मुहूर्त।
5:47 इवनिंग से लेकर के 7:30 और 7:40 इवनिंग तक का मुहूर्त ये रहेगा। मतलब कि एक बहुत अच्छे समय की अगर मैं बात करूं तो एक बहुत अच्छा समय बनता है आपका शाम को 6:15, छह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के 7:15, सात बजकर पंद्रह मिनट तक का जो समय है ये काफी ज्यादा शुभ समय है। इस समय में की गई पूजा अर्चना आपके लिए काफी ज्यादा मंगलमय रहेगी, बहुत अच्छे परिणाम देगी और आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिल जाएंगे। तो इस समय में माता लक्ष्मी जी की आराधना जरूर कर लीजिएगा, बिल्कुल भी गलती ना करें। धनतेरस के दिन पांच देवों की पूजा करी जाती है। पांच देवों की पूजा में आप सभी को भगवान धन्वंतरी जी की पूजा करनी है, भगवान कुबेर की पूजा करी जाती है, माता लक्ष्मी जी की पूजा करी जाती है, भगवान गणेश जी की पूजा सर्वप्रथम करी जाती है और इसके बाद यम की पूजा करी जाती है। तो इसीलिए आप सभी को ये ध्यान रखना है कि पांचों देवताओं को नियमित रूप से आप पूजा अर्चना करें और इनसे आशीर्वाद पाने की हर संभव कोशिश करें। आप सभी के जीवन में खुशियां बरसते हुए नजर आएगी। धनतेरस पर पूरा जो आपको एक मौका मिल रहा है खरीदारी के लिए, शुक्रवार का भी दिन है और काफी ज्यादा अच्छा समय भी यहां पर बनता है, बहुत ही ज्यादा शुभ संयोग यहां पर बनते हैं। दोपहर दो बजकर तीस मिनट के बाद आप खरीदारी आरंभ करिएगा और अगले दिन आप दोपहर बारह बजे तक जो भी खरीदारी करना चाहें कर सकते हैं। ये समय आपके लिए शुभ रहेगा। कहा जाता है कि धनतेरस के दिन खरीदारी के लिए आपकी प्रॉपर्टी आप खरीद सकते हैं। प्रॉपर्टी खरीदना बड़ा अच्छा माना जाता है। झाड़ू खरीदना बहुत ही ज्यादा शुभ माना जाता है। सोना चांदी खरीद सकते हैं आप। सोना अगर ना खरीद पाए तो पीतल जरूर खरीदें। पीतल ना खरीद पाए तो आप कोड़ी जरूर खरीदें और कोड़ियों को फिर हल्दी के पानी से रंग दीजिएगा तो वो भी आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप वाहन भी खरीद सकते हैं, उसके लिए भी ये समय शुभ है। और इसी के साथ-साथ यहां पर इस दिन अन्न का दान आप कर सकते हैं, वस्त्र का दान आप कर सकते हैं या लोह दान आप कर सकते हैं, ये भी आपके लिए काफी ज्यादा शुभ रहेगा। तो ये तो थी सारी बातें कि क्या खरीद सकते हैं, कौन से समय में क्या खरीद सकते हैं और कौन से समय में पूजा कर सकते हैं, ये सारी जानकारी मैंने आपको दे दी। अब हम बात करते हैं यहाँ पर वैदिक उपाय के बारे में कि क्या उपाय आपको करने हैं जो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे रहेंगे। कहा जाता है कि धनतेरस के दिन गाय की पूजा करना बहुत ही ज्यादा शुभ रहता है। कहते हैं गाय में माता लक्ष्मी जी का वास होता है और धनतेरस के दिन आप गाय को कुछ खिला दें या फिर गाय की पूजा अर्चना कर लें तो आपके जीवन में कभी भी परेशानियां नहीं आती और आपका जीवन कई सारी खुशियों से भरा रहता है, आपको हमेशा सुख और समृद्धि मिलती रहती है। इसके अलावा आज के इस दिन में आप सभी को दीप प्रज्वलित जरूर करने हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। कहा जाता है कि तेरह दीप जरूर जलाने चाहिए।
चाहे वो घर के अंदर हो चाहे घर के बाहर हो, बट तेरह दीपों का महोत्सव ये बनाया जाता है त्रयोदशी के हिसाब से। और तेरह दीपों में एक दीप बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, वो कौन सा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तेरह दीपों के अलावा आप सभी को अगर आप कुछ भी खरीद नहीं सकते तो भी मैं कहूंगा कि धनिया जरूर खरीद लीजिए। सूखा धनिया जिसे हम कहते हैं, जो मसालों के रूप में काम में लिया जाता है, उसे जरूर खरीदा जाता है और उसे खरीदना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। शाम के समय में पूजा अर्चना करके कोड़ियाँ जो हैं अगर आपने वो खरीदी हैं और हल्दी के पानी से रंगी हैं तो उन्हें आप अपनी तिजोरी में रखते रख सकते हैं। हल्दी की गांठ आप अपनी तिजोरी में रख सकते हैं, ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसी के साथ साथ गायत्री मंत्र का जाप जरूर करिएगा और माता लक्ष्मी जी की आराधना जरूर करिएगा, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। धनतेरस की रात को एक विशेष उपाय आपको करना है, ये कौन सा है नोट कर लीजिएगा प्लीज। धनतेरस की रात को जब आप खाना खा चुके हैं और आप सोने की तैयारी कर रहे हैं, उससे ठीक पहले ये काम आप करिएगा। आप सभी एक तेल का दिया प्रज्वलित करिएगा और तेल के दिए को प्रज्वलित करके आप क्या करिएगा, पूरे घर में लेकर के इसे घूम लीजिएगा और उसके बाद पूरे घर में इस दिए को लेकर के घूमने के बाद आप सभी क्या करेंगे, इस दिए को घर के बाहर साउथ डायरेक्शन की तरफ या फिर साउथ की तरफ लो करके इस दिए को घर के बाहर की तरफ रख दीजिएगा। घर के बाहर कोई भी गंदगी अगर रहती है तो वहां के आसपास ये दिया रख दीजिएगा और यम की पूजा के लिए इसे काम में लिया जाता है। ये दिया नया नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, ये पुराना दिया होना चाहिए। मतलब कि एक पुराने दिए को लेकर के आप सभी को जला करके प्रज्वलित करके पूरे घर में घूम करके उसके बाद उस घर के उस दिए को घर के बाहर दक्षिण दिशा साउथ डायरेक्शन की तरफ रख दीजिएगा और उसके ऊपर पानी चढ़ा करके, जल चढ़ा करके, मतलब कि दिए के चारों तरफ जल चढ़ा करके और प्रार्थना कर लीजिएगा कि आपके घर में किसी भी तरह की नकारात्मकता ना आए, आपके घर में कोई भी नेगेटिविटी ना देखने को मिले और आपका घर खुशियों से हमेशा भरा रहे। बस इतना सा उपाय कर लीजिएगा। ये उपाय घर का कोई भी सदस्य कर सकता है, बट घर का अगर बुजुर्ग सदस्य करता है तो काफी अच्छे परिणाम देखने को मिलते हैं। और दिए को रखने के बाद पीछे मुड़ करके नहीं देखना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ जब ये दिया आप पूरे घर में घुमा रहे हैं तो कोशिश करें कि आप इसे बार-बार ना देखें। जब जो व्यक्ति इसे घुमा रहा है वो अपना काम करे, ज़्यादा बातचीत ना करें और सीधा नीचे जा करके या घर के बाहर जा करके आप इसे रख करके आ जाए।
ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे परिणाम देता हुआ नजर आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट उपाय है एंड बहुत अच्छा उपाय है, ज़रूर करिएगा। उम्मीद करता हूं कि आप सभी के जीवन से नकारात्मकता दूर होगी और धनतेरस के साथ ही माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बरसेगा और आप सभी के जीवन में खुशियां बरसते हुए नजर आएगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।